आज की इस वीडियो में हम एक सिंपल सा सेंटेंस स्क्रक्टर सीखेंगे और इस सेंटेंस स्क्रक्टर को हम अपनी कॉन्परजिशन में बहुत यूज करते हैं और इसे यूज करकर आप बहुत साल सेंटेंस बोल सकेंगे आप कहते होगे न किसके कहने पर तुमने मेरे messages check किये अक्सर हम घर में यही बात करते हैं किसके कहने पर तुमने मेरे mobile को हाथ लगाया जब इस तरह की बात हो न किसके कहने पर इसके लिए हम use करते हैं at whose behest और उसके बाद आपका जो भी sentence आएगा अगर past का है तो past में sentence बनेगा अगर present है तो present में sentence बनेगा ठीक है at whose behest आप first use करेंगे start में use करेंगे उसके बाद आपका sentence आएगा कुछ example सेखें किसके कहने पर तुमने उसे दावत दी at whose behest यह structure हो गया आगे past simple है तुमने दावत दी और यह सवाल है तो फिर आप कहेंगे did you invite him at whose behest did you invite him किसके कहने पर तुम यह सब कर रहे हो अब यह present continuous हो गया किसके कहने पर तुम यह सब कर रहे हो at whose behest यह आपका structure हो गया इसके बाद तुम यह सब कर रहे हो are you doing all this are you doing all this question है इसलिए हम they are doing नहीं कहेंगे are you doing कहेंगे at whose behest are you doing all this किसके कहने पर तुमने मेरे messages चेक किये at whose behest did you check my messages at whose behest did you check my messages past simple था इसलिए did you check my messages आया है किसके कहने पर तुमने यह फैसला किया यह भी past simple है at whose behest did you decide this at whose behest did you decide this अब अगर आप ये कहते हो कि मैंने अम्मी की कहने पर उसे दावत दी तो अब at whose behest नहीं आएगा बलकि जिसके कहने पर आपने दावत दी है आप उसका नाम लोगे जैसे अगर आप कहते हो कि मैंने अम्मी की कहने पर उसे दावत दी तो आप खाओगे I invited him Past है I invited him At the behest of my mother At the behest of my mother I invited him मैंनो से दावदी At the behest of my mother अपनी अम्मी के कहने पर कि मैं यह सब boss के कहने पर कर रही हूES अगर आप किसी से पूछते हो कितुम किसकी कहने पर यह सब कर रहा हूES और वो आगे देवस का जाटा है At the behest of my boss, boss के कहने पर ऐसी हमने पूचा था, किस के कहने पर तुमने मेरे messages चेक किये अब अगर वो बंदा कहता है कि मैंने messages खुछ चेक किये अपने कहने पर, अपने दिल के कहने पर तो मैं कहूँ कि at my behest, I checked all messages At my behest, I checked all messages यानि मैंने ये messages खुछ चेक किये ऐसी अगर आपने कहा किस के कहने पर तुमने ये फैसला किया अब आप कहते हो बहन के कहने पर ये जारा के कहने पर तो आपको अगे at zara's behest I decided it at zara's behest I decided it तो ये start में भी आ सकता है और last में भी आ सकता है क्योंकि ये phrase है तो ये start में भी आ सकता है last में भी आ सकता है at zaraz behest I decided it I told everything to my mom at your behest मैंने तुम्हारे कहने पर अमनी को सब बता दिया अब यहाँ पर at your behest ये last में आ गिया I told everything to mom at your behest तुम्हारे कहने पर मैंने अमनी को सब बता दिया अब कुछ sentences आपके लिए हैं, इसे share कीजिए, comment box में translate कीजिए, principal की कहने पर इम्तिहान आगे हो गए हैं, यान्acam की date आगे बढ़ गई है, या इम्तिहान मुलतवी हो गए है, principal की कहने पर इम्तिहान आगे हो गए है, किसके कहने पर तुमने मुझे फून किया, किसके कहने पर तुमने मुझे फून किया, किसके कहने पर तुम घर से बाहर गई, किसके कहने पर तुम घर से बाहर गई, अब ये तीन सिंटेंसिस आप ट्रांसलेट करेंगे, कॉमें बाक्स में शियर करेंगे, और आपने ये स्ट् झाले वानान्या, क्यों एक जाए खाउड़ा हुड़ा इक जाए जाए तेरागा हुड़ा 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 है